हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ लौकी और काले चने की दो इंटरेस्टिंग सी रेसिपी, जिससे आप ब्रेकफास्ट और लंच एक साथ तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले हमें काले चने चाहिए। मैंने एक कटोरी भर करके काले चने लिए हैं। इसको मैंने रात भर के लिए भीगने के लिए छोड़ दिया था। तो ये देखिए, अगर आप चाहे तो इसे चार पाँच घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ सकते हैं। और यहाँ पर मैंने 200 ग्राम के करीब कच्ची लौकी ली, एकदम से कच्ची लौकी लेनी है। अगर बीज है तो उसके बीज निकाल दीजिए और इस तरह से हम छोटे छोटे पीसेज में कट कर लेंगे लौकी को। और सबसे पहले हम लौकी को मिक्सी जार में डालते हैं और इसको हमें एक साथ पेस्ट बनाना है। और उसके बाद हम इसमें आधे काले चने जो भिगो कर रखे थे वो इसमें डाल देते हैं। आधे का पेस्ट हम इसमें बाद में बनाएंगे। और इसी साथ हम दो हरी मिर्च डाल देंगे, इसको भी मैंने कट करके डाल दिया है। और इसी के साथ यहाँ पर एक इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे, इसको भी हम इस तरह से काट करके डाल देते हैं। और एक चम्मच यहाँ पर जीरा लेंगे, साबुत जीरे का टेस्ट इसमें बड़ा अच्छा आता है। इन सबको हम एक पेस्ट में बना लेंगे। ये देखिए, इसमें पानी की ज़रूरत नहीं क्योंकि लौकी पानी छोड़ देती है। इस तरह से इस पेस्ट को हम अलग से एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब इसमें हम मसाले ऐड करते हैं। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच हल्दी लिया है और आधा चम्मच ही यहाँ पर नमक लेंगे। आप नमक अपने स्वाद के अनुसार ले लीजिएगा। और इनको हम अच्छे से मिक्स करते हैं। और इसी के साथ यहाँ पर एक चम्मच मैं धनिया पाउडर डाल देती हूँ, उसको भी इसके साथ मिक्स कर लेंगे। अब हम मिक्सी के जार को लेते हैं, इसमें दो कटे हुए प्याज डाल लेते हैं। इस तरह से हमने रफली इसको काट लिया था। और इसके बाद हम इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। तीन हरी मिर्च मैंने छोटी छोटी है जो इसमें ऐड कर दी थी। और सात आठ लहसुन की कलियाँ और इसको हम एक इंच अदरक के टुकड़े को भी इसमें डाल देते हैं। इन सभी को हम अच्छे से एक पेस्ट बना लेते हैं। अब हमारा यहाँ पर तेल गर्म हो गया। ये मैंने चार से पाँच चम्मच भर करके तेल लिया है। इसमें हम थोड़ा सा यहाँ पर हींग डालेंगे, एक चुटकी के करीब। जैसे ही हमारा हींग चटक जाएगा इसमें बाकी के मसाले ऐड कर देते हैं। ये मैंने चार लौंग, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, एक तेज़ पत्ता और एक चम्मच भर करके जीरा लिया है। ये भी हम इसमें डाल देते हैं। जैसे ही हमारे ये मसाले चटक जाएंगे इसमें हमने जो प्याज का पेस्ट बना के रखा था वो भी इसमें डाल देते हैं। यहाँ पर गैस की फ्लेम को हमने मीडियम कर लिया है और इन सभी मसालों को अच्छे से भून लेते हैं जब तक कि प्याज अच्छे से सुनहरा नहीं हो जाते। यहाँ पर हमारे प्याज अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें हम मसाले ऐड करते हैं। यहाँ पर एक चम्मच भर करके काश्मीरी लाल मिर्च, एक चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम हल्दी का ऐड करेंगे और एक चम्मच भर करके हम इसमें सब्जी मसाला ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसमें किचन किंग मसाला भी ऐड कर सकते हैं या फिर गरम मसाला, जो आपकी इच्छा हो उस हिसाब से ले लीजिएगा।
अब हम मसालों को प्याज के साथ अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर, जब तक कि इनसे तेल अलग ना हो जाए। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि जो मसाले हमारे जले नहीं। यहाँ पर मैंने मिक्सी का जार धो करके चार चम्मच के करीब ये पानी डाल दिया है। अब इसको हम लगातार चलाते हुए पकाएँगे। यहाँ पर मसालों को अच्छे से भून लेना है। जैसे ही हमारे मसाले अच्छे से भून जाएँगे, इसमें हम एक टमाटर यहाँ पर ग्रेवी बनाकर रखा था मैंने, वो भी इसमें डाल देती हूँ मैं। ये बड़े साइज़ का टमाटर लिया था, आप अपने हिसाब से देख लीजिए। अगर आपको ज़्यादा खट्टा पसंद है तो इसमें दो टमाटर भी ऐड कर सकते हैं। अब इस टमाटर को भी हम अच्छे से मसालों के साथ पका लेते हैं। अब हम यहाँ पर टमाटर को ढक करके पकने के लिए छोड़ देते हैं दो तीन मिनट के लिए। तब तक हम दूसरी तैयारी करते हैं। यहाँ पर जो हमने पेस्ट बना के रखा था लौकी और काले चने का, वो इस तरह से एक प्लेट लेंगे, उसको ग्रीस कर लेंगे और इसमें हम ये पेस्ट इस तरह से फैला देंगे। देखिए जो हमारा पेस्ट है अच्छे से फैल गया है। तब तक हमारे टमाटर भी अच्छे से पक चुके हैं। यहाँ पर देखिए दो तीन मिनट बाद ही इनसे मसालों से तेल अलग हो गया और कितने अच्छे से पक कर तैयार हुए हैं। अब हम मसालों में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने आधा गिलास के करीब पानी डाला है और इनको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक कटोरी ली है, इस तरह से कोई भी कटोरी ले लेंगे और मसालों के बीच में इसको रख देंगे, उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। उसके बाद जो हमने प्लेट में हमने लौकी और चने का पेस्ट डाल के रखा था वो इस तरह इसको ऊपर रख देंगे और इसको हम ढक करके पाँच से सात मिनट तक पकाएँगे। देखिए जो हमारे मसाले और पेस्ट अच्छे से पक चुका है, टच करके देखते हैं, ये बिल्कुल भी हाथ से चिपक नहीं रहा है, एकदम से सूखी उंगली लग रही है। देखिए इसको हम यहाँ पर उतार लेते हैं एक साइड और इसको हम कटोरी को भी उतार के रख लेंगे। इस तरह से गर्म है, कटोरी को ध्यान से रखिएगा। और इसके बाद देखिए यहाँ पर जो मसाले हमारे अच्छे से पक चुके हैं, इसमें हम यहाँ पर एक गिलास के करीब पानी डालेंगे। जब आपको ग्रेवी जितनी भी गाढ़ी पतली रखनी हो उसी हिसाब से आप पानी देख लीजिएगा। जब तक हमारा ग्रेवी में उबाल आता है, यहाँ पर मैंने दूसरा पेस्ट है उसको भी पीस लिया था और उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी डाला है और यहाँ पर आधा चम्मच यहाँ पर नमक का डाला है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा और आधा चम्मच हम यहाँ पर चाट मसाला डालेंगे और इन सभी मसालों को हम पेस्ट के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैंने ये मसाले में आधे चने और आधी लौकी को पहले ही बचा के रखा था, पीस लिया था और यहाँ पर मैंने दो चम्मच यहाँ बेसन ऐड किया है। बेसन आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा और इसमें थोड़ा सा अगर पानी आपको कम लगे तो पानी डाल सकते हैं। और इसको हम एक बड़ी प्लेट लेंगे और इस पेस्ट को इस तरह से फैला लेंगे। अब इस प्लेट को हम ग्रेवी के ऊपर रख देते हैं जब तक कि इस ग्रेवी में अच्छे से उबाल ना आ जाए। दो तीन मिनट के लिए ढक करके इसको भी छोड़ देते हैं, ये अच्छे से पक जाएगा। अब यहाँ पर हमारा जो पेस्ट पहले वाला था ये ठंडा हो चुका है। इसको मैंने पंखे की हवा में दो तीन मिनट के लिए रख दिया था।
और यहाँ पर देखिए इसको हमें छोटे छोटे पीसेस में काटना है। जिस तरह हम पनीर के पीसेस काटते हैं उसी तरह देखिए है ना, बर्फ़ी की तरह एकदम से अलग ही पीसेस निकल के आ रहे हैं और बिल्कुल भी नहीं चिपके नीचे। और यहाँ पर इसको हम उतारते हैं। यहाँ पर जो ग्रेवी है उसमें उबाल आ चुका है, इससे तेल अलग हो चुका है। अब हम ग्रेवी में जो हमने पीसेस कट करके रखे हैं लौकी और चने के, वो इसमें डाल देते हैं। एक एक करके हम इसमें पीस डाल देंगे और इसमें हम अच्छे से उबाल आने देते हैं। इसमें हमने नमक नहीं डाला था तो इसमें हम नमक ऐड कर देते हैं। यहाँ पर मैंने नमक आधा चम्मच डाला है। याद रखिएगा हमने लौकी और चने का जो घोल तैयार किया था उसमें भी नमक डाला था, तो आप अपने स्वाद के अनुसार ही देखिएगा। उसके बाद यहाँ पर दो तीन मिनट और इसको हम पकाएंगे ढक करके। ये हमारा जो दोबारा पेस्ट था वो भी अच्छे से पक जाएगा। दो तीन मिनट बाद देखिए ये भी अच्छे से पक चुका है और सब्ज़ी भी हमारे यहाँ पर बनकर तैयार हो गई है। एकदम से परफेक्ट कलर आया है। अब इसमें हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे। हम मैं इसमें डालना पहले भूल गई थी, आप ध्यान रखिए इसमें आप पहले भी डाल सकते हैं। देखिए एकदम से बढ़िया सा कलर आया है। और ग्रेवी इसमें थोड़ी पतली रखनी है क्योंकि जैसे ये ठंडी होगी ग्रेवी एकदम से गाढ़ी हो जाती है। अब हम सब्जी को अलग से एक बर्तन में निकाल लेते हैं। यहाँ पर लौकी और काले चने की सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है, एकदम से पनीर के टेस्ट जैसी। और इसको आप पहचान नहीं पाएंगे कि ये लौकी और काले चने से बनी है। जिसे भी खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ करेगा। एकदम से बढ़िया वाली सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। इसे आप बनाइए। और इसके बाद यहाँ पर देखिए दूसरा हमारा पेस्ट है वो भी ठंडा हो गया है। इसको हम थोड़े से बड़े पीसेस में कट कर लेंगे इस तरह से। देखिए एकदम से बिल्कुल परफेक्ट पीसेस कट के तैयार हुए हैं। इसे हम तल लेंगे। यहाँ पर मैंने फ्राई करने के लिए एक फ्राई पैन रखा है। इसमें मैंने थोड़ा सा दो चम्मच के करीब तेल डाला है। जैसे ही थोड़ा सा तेल गर्म होगा इसमें हम एक चम्मच के करीब तिल है डाल देते हैं। ये सफ़ेद वाले तिल हैं और थोड़ा सा यहाँ पर हींग डाला है। और इस तरह से हम पीसेस को रख देते हैं। यहाँ पर एक बार में जितने पीस पैन में आ सकते हैं हम यहाँ पर इतने ही पीस डाल देते हैं। देखिए ये पीसेस सारे मैंने डाल दिए हैं। इसको हम अच्छे से इस तरह से करेंगे जिससे कि तिल हैं सारे इससे चिपक जाएंगे। और इसे हम ढक करके एक मिनट के लिए पकाएंगे जिससे कि एक साइड से पक जाएं। जैसे ही एक साइड से पक जाएंगे इसको हम पलट लेंगे। दूसरी साइड से भी हम एक दो मिनट के लिए इस तरह पकाएंगे। ये बाहर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट बने रहेंगे और हमारा नाश्ता भी बनकर तैयार है। अगर आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा सोडा भी डाल सकते हैं जिससे कि और भी फूले फूले बनेंगे। देखिए अंदर से जाली तो इसमें पहले से ही बनी हुई है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो बनाइए, खाइए और उसके बाद शेयर कीजिए। और सब्जी और नाश्ता आपको कैसा लगा।